स्वागत है आपका मेरे चैनल Pharmacy Gyan पर। इस चैनल पर फार्मेसी कोर्स से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर दिन अपलोड होते हैं। आज का टॉपिक है douches. Douches monophasic liquid dosage form का एक भाग है जो स्पेशल पर्पस यूज के अंतर्गत आता है। हमारे बॉडी में कुछ ऐसे कैविटी वाले स्थान होते हैं जहां गंदगी जमा हो जाती है, जैसे armpit, urinary bladder, vaginal, rectum canal शरीर के ऐसे भाग हैं जिसे मेडिकेटेड सॉल्यूशन से साफ किया जाता है। फार्मेसी के लैंग्वेज में इसे रिंसिंग अ बॉडी कैविटी कहते हैं। अब बात करते हैं douches के explanation की। डॉच शब्द प्रायः वेजाइनल सॉल्यूशन के लिए किया जाता है, जिसका अर्थ यह है कि वेजाइनल को douches की मदद से साफ करना ताकि इन्फेक्शन ना हो और आप स्वस्थ रहें। दूसरे पॉइंट में यूरिनरी ब्लैडर की सफाई के बारे में बताया गया है। जनरली इरिगेशन का मतलब खेतों में पानी पटाने से होता है, पर यहाँ फार्मेसी में यूरिनरी ब्लैडर को douches से रिंसिंग यानी सफाई करने के प्रोसेस को इरिगेशन के नाम से जाना जाता है। तीसरे पॉइंट में एनिमेस के बारे में समझाया गया है, जिसका अर्थ होता है douches के माध्यम से रेक्टम कैनल की सफाई। ब्लैडर इरिगेशन जब हो रही होती है, यानी जब ब्लैडर की सफाई हो रही होती है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि सारे जीवाणु और कीटाणु मर गए हों। जीवाणु और कीटाणु को मारना स्टेराइल कहा जाता है और हमारे शरीर के ब्लैडर को बहुत ही साफ और शुद्ध रखना पड़ता है, जिसके कारण इसे स्टेराइल ऑर्गन कहते हैं। जन्म के बाद या सर्जरी के बाद जीवाणुओं और कीटाणुओं को मारने हेतु वेजाइनल को douches की मदद से स्टेराइल करना पड़ता है। douches में मौजूद एजेंट इस प्रकार होते हैं। पहला है क्लींसिंग एजेंट, जिसमें आइसोटोनिक सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन होते हैं। आइसोटोनिक सॉल्यूशन का मतलब वैसे सॉल्यूशन से है जिनमें इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस रहते हैं। दूसरा है एंटीसेप्टिक। एंटीसेप्टिक के रूप में क्लोरोहेक्सीडाइन और क्लोरोहेक्सोसाइलाइडाइन उपयोग में होता है। एंटीसेप्टिक ऐसे पदार्थ होते हैं जो शरीर के कटे भाग को इन्फेक्शन होने से बचाते हैं। और तीसरा जो है वो है एस्ट्रिंजेंट्स। इसमें एलम वन परसेंट आते हैं। एस्ट्रिंजेंट वैसे पदार्थ हैं जो शरीर में कट हो जाने के बाद कट वाले स्किन को टाइट कर देते हैं, जिससे ब्लीडिंग होनी बंद हो जाती है। अब बात करते हैं douches के direction की। तो douches को कंसंट्रेटेड फॉर्म में दुकानों में सप्लाई की जाती है, जिसे यूज से पहले गर्म पानी के साथ सूटेबल वॉल्यूम में डाइल्यूट किया जाता है। अब बात करते हैं method of administration की। तो इसमें ग्रेविटी फ्लो मेथड का इस्तेमाल किया जाता है। इस तकनीक में एक रिजिड पीवीसी यानी पॉलीविनाइल क्लोराइड container को दो मीटर लंबे पाइप से जोड़ा जाता है ताकि वेजाइनल पाइप को टैप से जोड़ा जा सके। और आ, बात करते हैं कंटेनर्स की, तो douches के लिए बोतल नैरो माउथ का और कलर किया हुआ होना चाहिए। लेबल के रूप में बोतल पर for external use only, not be taken and dilute with warm water up to suitable volume, ये लिखा हुआ होना चाहिए। तो ये सारी बातें जो थी वो douches के बारे में थी। अ, अगर इसके पहले के वीडियो आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ इसके पहले के सारे टॉपिक से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप वहाँ पे उसे देख सकते हैं। और मेरा पूरा विश्वास है कि इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करने के बाद आपके फाइनल ईयर के एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटेंगे और आप अच्छे परसेंटेज के साथ अपना फाइनल ईयर एग्जाम पास कर जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.